गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to online classes of R L academy. आज की क्लास इंग्लिश कंपलसरी के स्टूडेंट्स क्लास ट्वेल्थ के लिए रहने वाली है। ट्वेल्थ क्लास के अंदर अपन Panorama बुक से Drought lesson है वो यानी कि पढ़ रहे थे और पढ़ भी लिया है। Drought lesson जिसके अंदर छः वीडियो बनी है और वह छः वीडियो मैं आपको शेयर कर चुका हूँ। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक Drought lesson नहीं पढ़ा है वो पहले Drought lesson को पढ़े। उसके बाद आज की वीडियो में मैं जो आपको शॉर्ट क्वेश्चन आंसर करवा रहा हूँ वो आप अपनी इंग्लिश की नोटबुक में लिखें। आज की जो वीडियो रहने वाली है बच्चों, इसके अंदर अपन हम शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। तो क्वेश्चन ज़्यादा है तो हो सकता है दो तीन वीडियो के अंदर मैं आपको ये क्वेश्चन आंसर आपको यानी कि सेंड करूं, तो इसलिए इस क्वेश्चन को आप ध्यान से समझ करके इंग्लिश की नोटबुक में लिखें। और जैसे ही मैं आपको कहूँ आप मेरे पर्सनल नंबर पे ये क्वेश्चन आंसर है वो सेंड करें। तो देखिए बच्चों, अपन शुरू करते हैं आज की क्लास जिसके अंदर अपन पढ़ने वाले हैं Panorama बुक जो कि लेसन Drought जो था उसके शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आंसर, और ये चैप्टर जो कि अपन पढ़ चुके हैं जिसके राइटर शरद चंद्र चटर्जी थे, जिसके आप पिक देख सकते हो इसमें। तो चलो बच्चों, अब हम क्या करते हैं, इस चैप्टर से क्वेश्चन आंसर है वो शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन आंसर के लिए बच्चों सबसे पहले देखिए अपन जो क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर उसकी वर्ड लिमिट क्या रहेगी, थर्टी टू फोर्टी रहेगी। और आपके एग्जाम में एक बड़ा प्रश्न आएगा जिसकी वर्ड लिमिट एक सौ पच्चीस शब्द होगी, जबकि जो छोटे क्वेश्चन होंगे उसकी thirty to forty word limits होगी। तो उसका जो पहला जो क्वेश्चन है बच्चों वो क्वेश्चन है, मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ अच्छी तरह से, आप यानी कि कॉपी में नोट कर लेना। और वीडियो को अगर आपको अच्छा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत से ये नोट्स बनाए हैं। तो पहला देखिए कि what did Tarak Ratan do. Question है कि what did Tarak Ratan do, Tarak Ratan ने क्या किया एट द लैंडलॉर्ड्स हाउस, जमींदार के घर पे, on his youngest sons birthday, उसके यानी कि सबसे छोटे बेटे के बर्थडे पे तारक रतन ने यानी कि क्या किया जमींदार के घर पे। तो क्वेश्चन दोबारा देख लीजिए बच्चों कि what did Tarak Ratan do, Tarak Ratan ने क्या किया एट द लैंडलॉर्ड्स हाउस, जमींदार के घर पे, किस अवसर पे? कि उसके सबसे छोटे बेटे के बर्थडे पे। तो आंसर नोट कीजिए बच्चों, पास्ट में आंसर क्वेश्चन है तो आप आंसर भी पास्ट में ही दोगे। क्या लिखोगे कि तारक रतन ऑफर्ड प्रेयर्स, कि तारक रतन ने ऑफर्ड प्रेयर्स, प्रेयर ऑफर की कहाँ? At the landlord's house. Landlords का नाम क्या था बच्चों? शिबू बाबू। शिबू बाबू के घर भी आप लिख सकते हो। ऑन द ओकेजन ऑफ, किस अवसर पे? हिज यंगेस्ट सन्स बर्थडे, उसके यानी सबसे जो छोटा बेटा था उसके बर्थडे पे। द लैंडलॉर्ड गेव हिम, और जमींदार ने उसे क्या दिया बच्चों? Landlord gave him some rice and fruit in return, कि बदले में उसे चावल और कुछ यानी कि फल दिए। तो ये क्वेश्चन आपने यानी कि बच्चों देख लिया होगा। इसके बाद चलो अपन क्या करते हैं, अगर आपको यानी कि समझ ना आए तो आप दोबारा क्वेश्चन को क्या कर सकते हो, सुन सकते हो। अब अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन रहेगा कि what did Tarak Ratan ask, what did Tarak Ratan ask, Tarak Ratan ने क्या कहा, किसको? गफूर को। वाइल रिटर्निंग, जब वह लौट रहा था, फ्रॉम कहाँ से? द लैंडलॉर्ड्स हाउस, जमींदार के घर से, यानी कि जब वह लौट रहा था शिबू बाबू के घर जहाँ उन्होंने प्रेयर ऑफर की थी, वहाँ से जब वह लौट रहा था तो तारक रतन ने, यानी तारक रतन जो कि कौन था, यानी पुजारी था शिबू बाबू का, और उसने गफूर को क्या कहा? तो आंसर देखिए कि तारक रतन आस्क्ड, तारक रतन ने कहा किसको? गफूर को, टू टेक केयर, कि आप ध्यान रखना, ऑफ द बुल महेश का। बुल का नाम क्या था? महेश। कि तारक रतन ने कहा गफूर को कि टेक केयर करना, ध्यान रखना, देखभाल रख करना किसकी? ऑफ द बुल महेश की, एंड फीड हिम प्रॉपरली, और उसे प्रॉपरली फीड करना, प्रॉपरली खाना खिलाना। और ही सेड दैट, और उसने कहा कि इफ़ द बुल डाइड, अगर बैल मर गया तो हिज मास्टर शिबू बाबू, उसका जो मालिक शिबू बाबू है वो क्या करेगा, उसे वुड फ्ले हिम अलाइव। फ्ले का मतलब कोड़े लगाना, वो उसके कोड़े लगाएगा। और he will not tolerate it, और वह इसको क्या नहीं करेगा बच्चों, टॉलरेट नहीं करेगा, बर्दाश्त नहीं करेगा, सहन नहीं करेगा। तो क्वेश्चन आपने देख लिया होगा। तो अगला क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर तीन। तो देखिए अगला क्वेश्चन है कि what risk was involved, what risk was involved, क्या रिस्क शामिल थी in letting Mahesh loose, in letting Mahesh loose, कि महेश को लूज छोड़ने में, ढीला छोड़ने में क्या रिस्क था, क्या जोखिम था कि महेश जो कि यानी कि वहाँ बंधा हुआ था, गफूर बीमार था, बाहर वह चराने के लिए उसे ले जा नहीं सकता था, तो अगर वह उसे अकेले को यानी कि खुला छोड़ दे तो उसमें क्या रिस्क था। अच्छा प्रश्न है बच्चों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है ये। तो अब वो क्या है कि if he had been let loose, अगर उसे लूज छोड़ा जाता, अगर उसे ढीला छोड़ा जाता तो he might have started poking his nose into somebody's paddy. तो ही माइट हैव स्टार्टेड, वह शायद क्या करता, शुरू कर देता, poking his nose into somebody's paddy. Poking his nose मतलब मुंह डालना, किसके, यानी किसी के पेडी मानी धान के ऊपर वह अपना मुंह डालना शुरू कर सकता था। या would have eaten somebody's straw, या वो क्या खा लेता, किसी का स्ट्रा खा लेता, घास फूस खा लेता। और the result would be fatal, और रिजल्ट है वो घातक हो सकता था। फॉर किसके लिए, हिज ऑनर गफूर, उसके मालिक गफूर के लिए। तो कहने का मतलब क्या है कि रिस्क यही था महेश को लूज छोड़ने का कि वह किसी के भी यानी कि पैडी में क्या कर सकता था, धान में अपना यानी कि मुंह मार सकता था, और साथ ही में किसी का भी यानी वह क्या कर सकता था, स्ट्रा है वो यानी कि ईटन खा सकता था, और जिससे यानी कि इसका परिणाम किसके लिए घातक होता, मालिक गफूर के लिए। और ये वास्तव में यानी कि मालिक गफूर के लिए जो परिणाम था वो यानी कि घातक सिद्ध होता भी है। कैसे होता है कि जैसे ही उन्होंने यानी कि क्या किया जाता है, यानी उस महेश को यानी लूज छोड़ा जाता है, वो मणि घोष के बाड़े के अंदर चला जाता है, गार्डन में चला जाता है, और मणि घोष से जब वह बेल छुड़ाता है तो उसे एक रुपये पे करना पड़ता है। ठीक है बच्चों, तो ये तीन क्वेश्चन अपने यानी कि हुए। अब अगला क्वेश्चन देखिए, Why was there so scarcity? Why was there so scarcity? Scarcity means कमी, कि वहाँ कमी क्यों थी, बहुत ज़्यादा कमी क्यों थी ऑफ वाटर की इन द विलेज, गांव के अंदर, कि गांव में वाटर की कमी क्यों थी। तो देखिए बच्चों, मेन जो कारण था वो क्या था, due to drought, due to drought, सूखे के कारण, कि जो वाटर की कमी थी वो किसके कारण थी, सूखे के कारण थी। और two out of three village tanks, two out of three village tanks, कि तीन गांव के यानी कि विलेज टैंक्स थे, उनमें से दो यानी कि टैंक है वो है ड्राइड अप, यानी कि वो सूख गए थे। किसके कारण, सूखे के कारण। और the private tank of Shibu Babu, और शिबू बाबू का जो प्राइवेट टैंक था was not for public use, वो बच्चों किसके लिए नहीं था, पब्लिक यूज के लिए नहीं था। सो इसलिए there was so much scarcity, इसलिए वहाँ बहुत ज़्यादा यानी कि कमी थी और वाटर की इन द विलेज, गांव के अंदर। ठीक है बच्चों, वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो ज़रूर लाइक करें, अगर कोई नया स्टूडेंट्स है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब देखिए बच्चों, अगला क्वेश्चन है, छोटा क्वेश्चन आएगा इसमें, वो कौन सा क्वेश्चन आएगा कि draw a character sketch of Tarak Ratan. Tarak Ratan का करेक्टर स्केच ड्रा कीजिए। गफूर का करेक्टर स्केच तो यानी कि बड़ा क्वेश्चन आने की संभावना है, लेकिन तारक रतन का छोटा रोल है तो इसमें दो नंबर का क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है कि तारक रतन का चरित्र चित्रण कीजिए। तो सबसे पहले तो अपन बात करें तारक रतन कौन था। Tarak Ratan was the family priest of the landlord Shibu Babu. कि तारक रतन क्या था, फैमिली प्रीस्ट था।
पारिवारिक पुजारी था। किसका? यानी कि लैंडलॉर्ड शिबू बाबू, जमींदार शिबू बाबू का। ठीक है बच्चों, और अब वो कैसा था? अब यहाँ पे देखो बच्चों, मेरे से स्पेलिंग गलत लिखी गई है, एच ई लिखना था, एच आई लिखा गया है, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे? ही। ठीक है बच्चों, यहाँ पे नोट करना आप, ही वॉज हार्टलेस। वो कैसा था? हार्टलेस था, हृदयहीन था वो, सेल्फिश था वो, स्वार्थी था, हम्बग का मतलब पाखंडी था, क्रूल, क्रूल का मतलब निर्दयी था, एंड फ्लेटर पर्सन, और चापलूसी करने वाला यानी कि व्यक्ति था। तो यहाँ बच्चों आप देख लेना, यहाँ आपको क्या करना है, एच आई की जगह एच ई करना है। ठीक है, तो तारक रतन जो कि क्या था, फैमिली प्रीस्ट ऑफ लैंडलॉर्ड, जमींदार का फैमिली प्रीस्ट था, और he was heartless, selfish, humbug, humbug मतलब पाखंडी, क्रूल निर्दयी था, फ्लेटर था, चापलूस था, और he did not lend a bit of hay, he did not lend, उसने उधार नहीं दिया, ए बीट ऑफ हे, थोड़ा सा भी यानी हे का टुकड़ा नहीं दिया, मतलब क्या है, घास फूस यानी कि नहीं दिया, किसके लिए? महेश के लिए। सो that, जिससे कि he could have something to eat, उसके पास कुछ खाने को हो, फॉर ए डे और टू, एक या दो दिन के लिए। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। दो नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, तो ये भी आप यानी कि नोट कर लेना। अब अगला क्वेश्चन रहेगा अपना, देखिए question number six, very important question क्या है कि देखिए कि why did Gafoor not sell Mahesh, कि गफूर है वो महेश को क्यों नहीं बेच, बेचा at the cattle market, cattle market में, कि जो मवेशियों का जब बाजार था उसमें यानी कि गफूर ने यानी कि उसे महेश को यानी जो कि उसका बैल का नाम है उसको क्यों नहीं बेचा। तो देखिए बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो Gafoor loved Mahesh very much, पहली लाइन क्या रहेगी कि गफूर है वो लव्ड करता था, प्रेम करता था, किससे? महेश से, वेरी मच, बहुत ज़्यादा। और द बुल जिसका नाम क्या था, महेश, हेड सर्वर्ड हिम, महेश ने उसकी सेवा की फॉर कितने ईयर्स तक बच्चों, एट ईयर्स तक, यानी कि महेश ने उसकी सेवा की। और ही न्यू दैट, वह जानता था कि वह क्यों नहीं बेचना चाहता था। देखिए बच्चों, the animals sold at the cattle market, यानी कि एनिमल्स जो सोल्ड किए जाते हैं, बेचे जाते हैं, कहाँ, केटल मार्केट में, वॉज किल्ड, उसे मार दिया जाता है, फॉर their meat, उसके मीट के लिए, उसके मांस के लिए, एंड स्किन के लिए, यानी कि उसकी चमड़ी के लिए, खाल के लिए। और so he did not sell Mahesh, इसलिए यानी कि वह नहीं बेचा महेश को एट द केटल मार्केट, कहाँ, केटल मार्केट में। तो बच्चों आपको ये क्वेश्चन से याद समझ में आ गया होगा कि क्वेश्चन है अपना कि why did Gafoor not sell, very important question है बच्चों कि गफूर ने यानी कि क्यों नहीं बेचा उस महेश को केटल मार्केट में। तो उसका रीज़न यही था कि गफूर बहुत ज़्यादा प्रेम करता था महेश से, और बैल ने उसकी आठ साल तक सेवा की, और वह जानता था कि एनिमल को बेचना केटल मार्केट में मतलब क्या था, यानी कि उसको किल करना था किसके लिए, मीट और स्किन के लिए। तो अगला जो क्वेश्चन रहेगा बच्चों वो देखिए क्वेश्चन नंबर यानी कि सेवन। तो देखिए ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छी तरह से यानी कि आप लर्न कर लेना। और ये क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ पेनेंस। पेनेंस का मतलब प्रायश्चित, पेनेंस का मतलब क्या होता है, प्रायश्चित। कि व्हाट इज़ पेनेंस, ये मैं आपको यानी कि पहले भी आपको बताया था बोर्ड के ऊपर कल की यानी कि लेसन, कल के यानी कि वीडियो के अंदर कि पेनेंस क्या है, प्रायश्चित क्या है, पश्चाताप क्या है, और why did Ghafoor think of doing it, why did Ghafoor think, Ghafoor ने क्यों सोचा ऑफ डूइंग इट, ये करने को, कि पेनेंस करने को उसने क्यों सोचा। तो सबसे पहले बच्चों देखो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको यानी कि सबको यानी कि लर्न होना चाहिए। तो देखिए बच्चों पेनेंस क्या है, तो पेनेंस क्या है, इज एन एक्ट। पेनेंस एक एक्ट है, एक ऐसा कार्य है यू डू जो आप करते हो। पेनेंस क्या है, एक एक्ट है जो यू डू आप करते हो इन ऑर्डर टू शो, किसके लिए, टू शो दैट, ये शो करने के लिए यू आर सॉरी, आपको दुख है, खेद है, फॉर द रॉन्ग यानी कि रॉन्ग के लिए, गलती के लिए यू हैव डन जो आपने किया है। तो क्या है पेनेंस, क्या है, इज एन एक्ट। पेनेंस एक ऐसा एक्ट है इन ऑर्डर टू शो, जिसको यानी कि पेनेंस इस ऑर्डर में किया जाता है कि यू आर सॉरी, जब आप सॉरी फील करें, फॉर किसके लिए, रॉन्ग यू हैव डन, कि आपने कोई गलत काम कर दिया और उसके बाद आप सॉरी फील करें, उसको अपन आप क्या करते हो, उसके सॉरी फील करते हो तो उसको क्या करते हैं, उसको पेनेंस यानी कि कहते हैं। तो कहने का मतलब उसने गलत काम क्या किया, उसने उस महेश बैल को यानी कि मारा और उसने माना कि ये मैंने गलत काम किया, और अब क्या करता है, अब वो सॉरी फील करता है, और सॉरी फील करने के बाद जो यानी प्रायश्चित करता है, प्रायश्चित के रूप में यानी कि कुछ अपने आप को सजा देना या कुछ पेनल्टी यानी कि देना, ये क्या होता है बच्चों, प्रायश्चित होता है। जैसे पेनेंस के रूप में उसने उसके यहाँ पे क्या छोड़ा, अपना यानी कि पानी का कटोरा और वो एक ब्रास प्लेट थी, वो पेनेंस के रूप में यानी प्रायश्चित के रूप में छोड़ा। तो ये क्या था, तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, दोबारा देख लेना। पेनेंस एक ऐसा एक्ट जो आप यू डू आप करते हो इन ऑर्डर, किस क्रम में, टू शो दैट ये दिखाने के लिए कि यू आर सॉरी, आपको बहुत ज़्यादा खेद है, दुख है, फॉर द रॉन्ग, रॉन्ग के लिए जो यू हैव डन, जो आपने किया। Ghafoor thought of doing it, Ghafoor ने सोचा ये करने को। अब देखो why did Ghafoor think of doing it, Ghafoor ने ऐसा क्यों सोचा ये करने को, गफूर ने ये सोचा ये करने को बिकॉज क्योंकि ही थॉट हिमसेल्फ, वह स्वयं सोचा कि to be responsible, he thought उसने सोचा हिमसेल्फ टू बी रिस्पॉन्सिबल कि वह स्वयं क्या था, जिम्मेदार था, फॉर किसके लिए, महेश किलिंग यानी महेश को मारने के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, वह इसलिए यानी कि सोचा कि मेरे को पेनेंस करना चाहिए, क्योंकि वह मानता है कि महेश को मारने के लिए मैं स्वयं क्या था, यानी कि जिम्मेदार था। तो बच्चों इस तरह से यानी कि सात क्वेश्चन हो गए हैं और आठवां क्वेश्चन ये लास्ट आज की वीडियो में अपन करेंगे। और बाकी जो क्वेश्चन है शॉर्ट टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है कल और उसके अगले दिन की यानी कि दो वीडियो और बनेगी क्वेश्चन आंसर की, तो अगली क्लास में अपन करने वाले हैं। तो अगला देखिए बच्चों, ये आखिरी यानी कि क्वेश्चन अपन कर लेते हैं कि डिस्क्राइब द टू टाइम, वर्णन कीजिए उन दो टाइम का, when Gafoor lost self control, जब गफूर लोस्ट सेल्फ कंट्रोल यानी सेल्फ कंट्रोल खो देता है, आत्मनियंत्रण खो देता है। ठीक है बच्चों, तो इसमें दो टाइम यानी कि अब देखिए, तो सबसे पहले तो first when Gafoor had return home, जब सबसे पहले तो जब गफूर कहाँ लौटा, अपने घर लौटा, एट नून दोपहर को, आफ्टर किसके बाद, फ्यूटाइल मानी व्यर्थ, सर्च ऑफ वर्क, व्यर्थ में यानी कि काम की तलाश के बाद जैसे ही गफूर अपने घर लौटता है तो क्या होता है, हिज डॉटर टोल्ड, उसकी डॉटर जिसका नाम क्या था बच्चों, Amina. His daughter told that, उसकी बेटी ने उसे कहा था कि देर वॉज नो फूड, कि घर में क्या नहीं है, खाना नहीं है, and no water in the house, और घर में क्या नहीं है बच्चों, पानी भी नहीं है। तो पहली बार तो गुस्सा कब हुआ कि when Gafoor had returned, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों कि जब यानी कि गफूर है वो लौटा कहाँ, अपने घर, एट नून दोपहर को, कब, after futile search of work, किसके बाद यानी एक निरर्थक यानी कि प्रयास के बाद, यानी कि काम की तलाश के बाद, यानी कि काम में उसे सफलता नहीं मिलती है, जैसे ही वह लौटता है तो उसकी डॉटर ने उसे कहा कि घर पे क्या नहीं है, फूड नहीं है और वाटर भी नहीं है। एक तो ये हुआ तब यानी कि वह क्या होता है, गुस्से में होता है और वह अपनी बेटी को यानी कि भला बुरा कहता है, थप्पड़ मार देता है, स्लेप कर देता है। सेकंड, दूसरी बार व्हेन द लैंडलॉर्ड्स मैसेंजर, जब जमींदार का यानी कि जो संदेशवाहक था वो कॉल्ड हिम, उसने उसको पुकारा, अगली नेम्स पुकारा, गालियाँ निकाली। तो गफूर क्या करता है, लोस्ट सेल्फ कंट्रोल, गफूर ने क्या कर दिया बच्चों, सेल्फ कंट्रोल यानी कि खो दिया। तो उम्मीद है बच्चों आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी, आपको अच्छी तरह से क्वेश्चन समझ में भी आ गए हैं। तो मैंने दोबारा रिपीट करने के क्वेश्चन आज बहुत ही कम कोशिश की है। तो आप अगर आपको कोई क्वेश्चन में यानी कि प्रॉब्लम लगे तो आप क्वेश्चन को आप दोबारा यानी कि क्या कर लेना, आप वॉच कर लेना, और फिर भी अगर आपको दिक्कत हो तो आप मेरे से यानी कि पर्सनल नंबर पे क्या कर सकते हो, छोड़ सकते हो। और आज की क्लास जो भी अटेंड करे वो स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स के अंदर यानी कि अपना नाम है वो ज़रूर छोड़े, ताकि मेरे को पता चल सके कि कौन-कौन यानी कि क्लास को यानी कि अटेंड कर रहा है। तो सारे स्टूडेंट्स है, मेरे को पता चल जाएगा, मैं उनसे यानी कि कांटेक्ट करूँगा कि आपने होमवर्क है वो क्यों नहीं किया। तो कमेंट बॉक्स में जो जो स्टूडेंट्स यानी कि ये क्लास ले रहा है तो वो अपना कमेंट बॉक्स में क्या करें, नेम लिखे। ठीक है बच्चों, थैंक यू।